Hello students, SV children academy की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कक्षकों की आकृतियों के बारे में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं एस कक्षकों की आकृतियाँ। देखिए एस कक्षकों की आकृतियाँ जो है क्योंकि इसके लिए एल का मान ज़ीरो होता है और एम ज़ीरो होता है और एक्स एस कक्षक का जो विन्यास है वो एक ही होता है, इसलिए एस कक्षक जो हैं वो गोलाकार प्रकृति के होते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि एस कक्षक में तीनों अक्षों के सापेक्ष इलेक्ट्रॉन का घनत्व एक जैसा पाया जाता है। विभिन्न ऊर्जा स्तरों में पाए जाने वाले एस कक्षकों की आकृतियाँ गोलाकार होती हैं, लेकिन आकार जो है वो भिन्न भिन्न होते हैं, यानी कि होते सारे के सारे गोलाकार ही हैं, लेकिन वो गोले जो हैं वो बड़े छोटे हो सकते हैं। इनके मुख्य क्वांटम संख्या के आधार पर इनका आकार जो है वो बढ़ता जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मुख्य क्वांटम संख्या यदि चार है तो फोर एस सबसे ज़्यादा बड़े आकार का होगा, फिर थ्री एस, फिर टू एस, फिर वन एस, यानी कि इनके जो आकार हैं वो बढ़ते जाएँगे, लेकिन आकारों की जो आकृति है वो गोलाकार ही होगी। वन एस कक्षक में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना नाभिक के समीप अधिकतम है। इसी प्रकार यदि टू एस कक्षक में भी इलेक्ट्रॉन के समीप पाए जाने की संभावना नाभिक के अधिकतम होती है, ठीक है, समीप अधिकतम होती है। दो विवाहों में यह गोला एक वृत्त की तरह दिखाई देता है। इस गोले की परिसीमा के अंदर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना जो है वो 90% तक होती है। और इसके अलावा वह स्थान जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना जो है वो बिल्कुल ज़ीरो होती है या शून्य होती है, उसको नोड कहा जाता है, नोडल सतह या नोड कहा जाता है। सामान्यतः एन एस कक्षक के लिए एन माइनस वन नोडल सतह होती हैं, यानी कि जितने एस कक्षक होंगे उससे एक कम नोडल सतह होगी। टू एस कक्षक के लिए एक, थ्री एस के लिए दो और सिक्स एस के लिए पाँच नोडल सतह होंगी। तो ये आप जो पहला डायग्राम देख रहे हैं इसमें देखिए कि जो वन एस है वो अंदर में जो ये एक गोला दिखाई दे रहा है ब्लैक कलर का, ये वन एस है। फिर उसके बाद में जो वाइट कलर की बीच में फिर एक खाली जगह आ गई है उसको हम नोडल सतह कहेंगे। और फिर उसके बाद में फिर एक और गोला आता है जिसको कि हम टू एस कहते हैं। तो इस प्रकार से जो एस कक्षक होते हैं अदिशात्मक होते हैं, गोलाकार होते हैं और इनके बीच में वह स्थान जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना न्यूनतम होती है उसको हम नोडल सतह कहते हैं। इसके बाद में आता है पी कक्षकों की आकृतियाँ। तो पी कक्षक जो है पी उपकोश में स्थित होते हैं और पी उपकोश के अंदर एल का मान एक होता है, इसलिए एम के मान जो है वो तीन हो जाएँगे। एक से, यानी कि हमने पिछले वीडियो में पढ़ रखा है कि एक अगर मान है तो माइनस एक, जीरो व प्लस एक होगा।
तो अगर तीन मान हैं तो तीन ही फिर कक्षक हो जाएँगे। पी कक्षक अक्ष के सापेक्ष P X, P Y, P Z कक्षकों में विभक्त होते हैं। पी कक्षक की आकृति डंबलाकार होती है। डंबलाकार का मतलब कि ये दो पालियों के अंदर विभक्त होते हैं, जिसमें जो पाली है उसके बीच में नोडल तल पाया जाता है। अभी मैं इसका डायग्राम आपको बता रहा हूँ, जो कि नाभिक में से होकर गुजरता है। यहाँ इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना नगण्य होती है। तो ये देखिए इसके डायग्राम, जैसे एक्स वाई जेड एक्सिस है, पहले सिर्फ आपने एक्सिस को देखना है, एक्स वाई जेड एक्सिस। तो एक्स एक्सिस के ऊपर जो पी कक्षक जो है, ये पाली का मतलब इंग्लिश में लोब बोलते हैं इसको, और वैसे अगर आपने इमेजिन करना है तो ये एक गुब्बारे की तरह होता है, ठीक है। जैसे एक गुब्बारे को अगर हम बीच में से बांध दें तो वो इस तरीके से आकृति जो है वो बना लेगा। तो यदि ये गुब्बारा पी एक्स अक्ष के ऊपर है, मतलब एक्स अक्ष के ऊपर है, तो इसको हम पी एक्स कहेंगे। अगर ये पी वाई एक्सिस पर है तो फिर अगर ये वाई एक्सिस पर है तो इसको पी वाई कहेंगे, और अगर जेड एक्सिस पर है तो इसको फिर पी जेड कहेंगे। पी कक्षक के लिए एक आ, किसी पी कक्षक के लिए एक नोडल तल होता है, यानी कि कोई सा भी कक्षक तीन पी कक्षक है तो तीनों के लिए एक ऐसा तल आएगा जो नोडल तल होगा, जिस पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना जो है वो न्यूनतम होगी। तो पी एक्स के लिए वाई जेड तल जो होगा वो आ, क्या होगा, नोडल तल होगा। पी जेड के लिए एक्स वाई तल है। पी कक्षक की आकृति डंबलाकार होने के कारण ये प्रकृति में दिशात्मक होते हैं, यानी कि जब भी ये बंध बनाएंगे तो या तो एक्स दिशा में बनाएंगे या वाई में और या फिर जेड दिशा में, ठीक है। एक ही पी उपकोष में तीनों पी कक्षकों की ऊर्जा समान होती है, इसलिए इन्हें समभ्रंश कक्षक या डीजनरेट ऑर्बिटल कहा जाता है, डीजनरेट कक्षक कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ एक डेफिनेशन आपने ये याद रखनी है कि जिन कक्षकों की ऊर्जा समान होती है ना, उनको डीजनरेट ऑर्बिटल या समभ्रंश कक्षक कहा जाता है। और फिर अगर किसी कक्षक की ऊर्जा समान ना हो, उसको फिर हम अपभ्रंश कक्षक कहते हैं। तो पी उपकोषों में नोडों की संख्या जो है एन माइनस टू के तुल्य होती है। थ्री पी उपकोष के लिए एक त्रिज्म नोड और फोर पी के लिए दो त्रिज्म नोड होते हैं। विभिन्न ऊर्जा स्तरों के पी कक्षकों का आकार एन के बढ़ने पर बढ़ता है, ठीक है। तो ये four P, three P, two P, तो इनके अंदर अगर ऊर्जा का लेवल देखें तो भी ये बढ़ रहा है और आकार जो है वो भी इस प्रकार से बढ़ता जाएगा। फिर देखिए डी कक्षकों की आकृतियाँ। तो डी कक्षकों की आकृतियाँ जो हैं ये भी दिशात्मक होती हैं।
डी कक्षक जो है डी उपकोष में उपस्थित होते हैं। डी उपकोष में पाँच अभिविन्यास अर्थात पाँच डी कक्षक उपस्थित हो, होते हैं, क्योंकि हमें पता है एल का मान जो होता है दो होता है। तो एल का मान दो होगा तो एम के मान जब हम निकालेंगे तो वो माइनस दो से प्लस दो तक होंगे। तो माइनस दो, minus one, zero, plus one, plus two को मिलाकर अगर अपन इनको गिनें तो ये टोटल पाँच संख्याएँ हो जाएँगी, तो पाँच ही कक्षक हो जाएँगे। पाँच डी कक्षक को D X Y, D Y Z, D X Z, D X square Y square व डी जेड स्क्वेयर में बांटा जा सकता है। इनमें प्रथम चार डी कक्षकों की आकृति जो है वो डबल डम्बल शेप होगी, लेकिन आखिरी डी कक्षक की आकृति अलग होती है, भिन्न होती है। विभिन्न ऊर्जा स्तरों के डी कक्षकों की आकृति समान होती है, लेकिन आकार जो है वो भिन्न होता है। फाइव डी का आकार बड़ा होगा, फोर डी और फिर उससे कम थ्री डी। ठीक है, एक ही ऊर्जा स्तर में उपस्थित सभी पाँचों डी कक्षकों की ऊर्जा समान होती है, अतः इन्हें भी अब समभ्रंश कक्षक कहा जाता है। ठीक है, ये आप डी कक्षकों की आकृतियाँ देख सकते हैं। देखो इसमें डी एक्स वाई सबसे ऊपर ही ऊपर जो है ये बनाया हुआ है, तो इसको डी एक्स वाई क्यों कहा? ठीक है, कारण देखिए उसका क्या है। देखो यहाँ हम दो एक्सिस देख रहे हैं, एक ऊपर की ओर वाई है और एक एक्स है। तो वाई और एक्स एक्सिस है ना जो, क्योंकि डी कक्षक इसके बीच में स्थित है, ये भी वही गुब्बारे की तरह ही है। ठीक है, गुब्बारे के जैसे एक हिस्सा एक तरफ है और दूसरा दूसरी तरफ है, तो ये दोनों जो हैं डी एक्स वाई कक्ष, एक्स वाई कक्षक इसलिए है क्योंकि ये एक्स और वाई के बीच में स्थित है। फिर दूसरा आप देख रहे हैं डी वाई जेड, तो वो वाई और जेड के बीच में है। फिर तीसरा आप एक्स जेड देख रहे हैं तो वो एक्स और जेड के बीच में है। फिर D X square Y square जो है उसको आप देखिए वो अक्ष के बीच में उपस्थित नहीं है बल्कि अक्ष के ऊपर उपस्थित है, यानी कि एक्स के और वाई के ऊपर उपस्थित है, इसलिए इसको D X square Y square कहा जाता है। और डी जेड स्क्वायर जो होगा वो जेड एक्सिस के ऊपर होगा। ठीक है, तो इसलिए हम जेड एक्सिस को इसमें देखेंगे कि वो जेड एक्सिस के ऊपर है। जेड एक्सिस की ये जो आकृति है जेड डी जेड स्क्वायर की, वो इसलिए थोड़ी भिन्न होती है क्योंकि इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन की प्रायिकता है या उसकी संभावना जो है वो एक ही अक्ष के ऊपर है। और इसके अलावा इसके अंदर जो ये सेंटर में एक गोल गोल सी संरचना बनी हुई है, तो ये इलेक्ट्रॉन का घनत्व अधिक होने के कारण सिर्फ इसी कक्षक में ये बनती है, तो इसकी आकृति जो है बाकी कक्षकों से भिन्न होगी। प्रत्येक डी कक्षक के लिए दो नोडल तल होते हैं। ठीक है, जैसे हमने एस के लिए देखा था कि एक नोडल तल होगा, तो डी के पी के लिए भी एक होगा, डी के लिए फिर दो होंगे। तो डी एक्स वाई के लिए एक्स जेड और वाई जेड, डी एक्स जेड के लिए एक्स वाई और वाई जेड होंगे और डी वाई जेड के लिए एक्स वाई और एक्स जेड दो तल होंगे। डी जेड स्क्वायर और D X square Y square कक्षकों के लिए कोई भी तल नहीं होता। इसका मतलब ये है कि इसमें कोई भी ऐसा तल नहीं है जहाँ पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना न्यूनतम हो, यानी कि तीनों एक्सिस पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना जो है वो अधिकतम होती है। ठीक है, तो ये आपका कक्षकों की आकृतियों का टॉपिक यहाँ पूरा होता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में बताऊंगा कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है वो कैसे लिखा जाता है। इसके लिए भी हमें कुछ सिद्धांत पढ़ने पड़ेंगे, तो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर उन सिद्धांतों पर चर्चा करेंगे। Thank you.